अगर आप OnePlus 60 खरीद रहे हैं या फिर उसको खरीदने की प्लान कर रहे हैं तो मैं आप लोगों को बोलूगा कि आप थोड़ा और वेट कर लीजिए आपने इतना वेट किया है तो कुछ महीने और वेट कर लीजिए क्योंकि OnePlus 7 जो है वो बहुत बड़े अपग्रेड के साथ मा वेटन भी होगा उसको भी दबा दीजिए ताकि ऐसी इंफोर्मेंटिव वीडियो आप देखते रहे हैं हलो एवर्यवन माइनम इस नमन वेलकम बैक टो टैग प्लस गैजेट कॉम तो चलिए आज की वीडियो शुरू गरते हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं कि MWC 2019 चल रह वहां पर शो आफ कर रहे हैं प्रोटोटाइप के रूप में और कुछ कमर्शियल फोन भी है जो रिलीज हो है चाहे वो फोल्डेबल फोन हो या हाई एंट स्पेक के फोन हो तो भाई वान प्लस जो ब्रैंड है वह भी पीछे नहीं हटा है उसने अभी कल के दिन ही अपना उसके अंदर उन्होंने एक बहुत बड़ा मेजर खुदासा किया है वह खुदासा क्या है वह यह है कि वह फाईव जी के साथ आ रहा है उन्होंने जो एक अपना ब्रैंड जो वहां पे वान प्लस का जो उन्होंने लॉंच कहता उसमें उन्होंने लिखा था कि 5G is here और उन 5G ही नहीं बल्कि और भी ऐसी चीज़े हैं जो बहुत जादा मेजर अपग्रेट कह रहे हैं उसको वन प्लस सिक्स्टी से कंपेर में तो उस स्पैसिक्विकेशन के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी क्या स्पैसिफिकेशन वन प्लस 7 के फोन में होने वाली है 5G तो ह यह है लेकिन और भी हाइएंड स्पैक्स इस फोन के अंदर होने वाले हैं जो आप प्रीमियम फोन जैसे सैंसंग के एस टैंड एस टैंड प्लस में देखने को मिल जाएंगे और आपको ना खरीदने का वन प्लस सिक्स्टी ना खरीदने एक और जो कारण हो यह है कि इनकी कि यह प्राइस होती है वह और उनकी फोन की और उती होती है क्योंकि जो वन प्लस शिक्स्टी है वह 35 चाहन रुपर अपको को अभी मार्केट में मिल जाए तो वनका सैवन जो को लॉंच़ करेंगी उसकी भी कीमत ही हो कि इससे ज़ादा नहीं होगी इंड चैंड के एंदर मिलने मिलने वाली है snapdragon 855 आपको समें मिलेगा वाली तो हाई है फॉल होने वाला है और जो डिस्प्लेशियों आया है वह साथ आने वाला है अजै के साथ अइसा सुना है हुंद है हंडिट परसेंट रूमर है कि यह रुमर आने वाला है जो आप वीओ और और ओपो की फोन में देख चुके हैं या फिर वीवो की तरह एक कैमरा पॉप अप वाला भी हो सकता है तो बहुत सा इनोवेटिव फोन होने वाला है अस कंपियर टू वन प्लस 60 इसलिए मैं आपको वेट करने का कह रहा हूं और कॉंट्रोवर्सी भी वन प्लस 60 और वन प्लस 7 जो तीनों फोन है उनके बारे में चल रही है वह कॉंट्रोवर्सी क्या है मैं आपको बताता हूं एक्चुली वन प्लस के जो सीओ है उन्होंने अभी ट्विटर पे ट्वीट किया है कुछ दिन पहले ही उन्होंने कहा ही कि वह जो वायरलेक्स चार्जिंग होती है वह उसको उसमें इतना बिलीव नहीं करते हैं उसको बिलीव ना करने का उनका मेरे असाब से तो यही कारण तो और इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि वन प्लस सेवन में वायरलेस चार्जिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी बट यह वन प्लस के ब्रैंड है यह जो बोलता है उसका अपोजिदी करके दिखाता है लाउंच इवेंट में जो भी चीज़े होती है वह लाउंच इवें इतरी होता है लेकिन उन्होंने वंप्लेक्स 60 के टाइम पर उपोजिटी किया था और उन्होंने ऑप हटा दिया था तो बहुंभी चार्जिंग बी आ सकते हैं उनको वन प्लस 61 त्वीवायलेस चार्जिंग देरी थी क्योंकि उसका जो ग्लास बैक है तो जो ग्लाइस वह बहुत जादा अच्छे हैं इसलिए मैं आपको oneplus 16 ना खरीदने का भी suggestion देता हूं अगर आपको emergency में फोन खरीदना है तो आप उसको खरीद सकते क्यों one of the best smartphone है budget smartphone है 30-30,000 रुपए में लेकिन अगर आप वेट कर सकते तो oneplus 7 के लिए आपको वेट ज़रूर करना चाहिए आपको बहुत अच्छा good looking premium phone मिलने वाला है जो Samsung Galaxy S10 को टक कर देने वाला है camera जो उसका है वो triple camera आने वाला है और बहुत सी चीज़े है screen का resolution वो जो particularly चलता है oneplus 6 oneplus 60 से बहुत जादा ऊपर करने वाले है उसमें वो live HDR करके option है वो enable करने वाले है तो बहुत सी चीज़े है जो oneplus 7 में मिलेगी जो oneplus 60 में नहीं है इस वीडियो में इतना ही thank you so much for watching this video ऐसी वीडियो में आप तक लाता रहूंगा और हमारे social media की जो सारी लेंक्स है वो भी description में तो आप हमें वहां पे भी follow कर सकते है क्या हम लोग वहां पे भी है और please this channel को subscribe करें कि मुझे आपके subscribe की इसी informative knowledge को gather करें thank you so much guys for watching this video मिलते है next video मैं ततक लिए bye bye take care and peace